हैलो माई डियर फ्रेंड्स बीपेस एस्पिरेंट वेलकम टो आवर चैनल एस्पिरेंटो सिविलियन आई एम प्रेंगुमा देखिए इस वीडियो में हम लोग शिक्ष्टीन बीपेस सीखा एक एक्सपेक्टेड सेफे स्कूर क्या रहेगा कि इतना पर त्यारिक करना इसमें मैंस के लिए जा सकते हैं और इसमें क्या है कि अभी इसका फाइनल एक और एंसर की आएगा अभी इसमें भी ऑप्जेक्शन मानगा गया है बिस तारिक सकता अब तो यह दसारा पुझा का बाद ही आएगा तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं 27 तारिक हो एक मजब के अब तो ज़्यादे एक्सपेक्टेशन होगा कि इसमें एंसर की चींज नहीं होगा क्योंकि यह जीतना एक्सपेक्टेशन दिया गया आइधिंग कि सब्सक्रेक्ट है कुछ डाउट है लेकिनों वीपेसी के कोडिंग के चलेगा तो यह रहेगा और अब जो यहीं है आप देखनों को मिल सकता है तो यहीं अपडेट है 68 का अभी कोपी वेलेशन चला है उसका अभी आपका चलेगा नॉंबर के हो सकता है अभी मीड तक रिजल्ट का कुछ सुचना मिले तो हम लोग एक्जेक्ट बताएंग अभी कोई एक्जेक्ट प्रूप कुछ नहीं मिला इंटर्विव कराया जा तो नॉंबर के लाज्ट तक के स्टार्ट हो सकता है इंटर्विव और 69 के प्रीक का रिजल्ट 15 तरीक हो संभावित है और आपको जो है इसका एक्जाम जो है दिसम्बर में संभावित है 14-17 के बीच में आसपास 10 से लेकर तो यह आपके पास टाइ लेकिन बीच से टीचर वगरा को लेकर वह ज़्यादा यह है तो और जो बीच से टीचर का जो भी बचा हुआ डिजल्ट है वह आपको आएगा इस मंत के लास्ट तक वह भी आजाएगा तो यह आपको दिया गया है बीच से चेरमान सर के द्वार एक ट्वीट तो वो नहीं आपनान्यमटर रेजल्टी अबहाँ गया तो चल्डि आ चेलम आलेगा तो यह जो है आपको रिजल्ट में इस बिचलेएट nahi एक लास्ट में चालाट में है और clarify मान की औरन्म के लिए अब रखकरते हैं यह जरू देखेंगा थे उस्णी में परना आरी लाकर शर्स